कम्प्यूटर सिस्टम के घटक। किसी भी कम्प्यूटर सिस्टम को मुख्यतः तीन भागों में बांटा जा सकता है: hardware, software, data. Hardware computer machine का वह भौतिक भाग जिसे हम छू कर महसूस कर सकते हैं, हार्डवेयर कहलाता है। जैसे keyboard, mouse, monitor, CPU, printer, hard disk drive, motherboard, processor, speaker आदि। सॉफ्टवेयर अनुदेशों और प्रोग्रामों का समूह जो कंप्यूटर को यह बतलाता है कि उसे क्या और कैसे करना है, सॉफ्टवेयर कहलाता है। कंप्यूटर का हार्डवेयर सॉफ्टवेयर के अनुदेशों के अनुसार ही काम करता है। एक ही हार्डवेयर अलग अलग सॉफ्टवेयर निर्देशों के आधार पर अलग अलग कार्य कर सकता है। सॉफ्टवेयर को हम छू नहीं सकते और ना ही भौतिक रूप में देख सकते हैं। इस प्रकार हार्डवेयर यदि कंप्यूटर का शरीर है तो सॉफ्टवेयर उसकी आत्मा। डाटा तथ्यों और सूचनाओं का अवस्थित संकलन है। डाटा को दो प्रकार में विभाजित किया जा सकता है। नंबर 1, संख्यात्मक डाटा। यह अंकों से बना डाटा है जिसमें 0, 1, 2 से 9 तक अंकों का प्रयोग किया जाता है। इस तरह के डाटा पर हम अंक गणितीय क्रियाएं कर सकते हैं, जैसे विद्यार्थियों का प्राप्तांक, कर्मचारियों का वेतन आदि। नंबर 2, चिन्हात्मक डाटा। इसमें अक्षरों, अंकों तथा चिन्हों का प्रयोग किया जाता है। इसमें अंकगणितीय क्रियाएं नहीं की जा सकती, पर इनकी तुलना की जा सकती है, जैसे कर्मचारियों का पता। सूचना। इलेक्ट्रॉनिक डाटा प्रोसेसिंग। इलेक्ट्रॉनिक विधि से डाटा का विश्लेषण इलेक्ट्रॉनिक डाटा प्रोसेसिंग कहलाता है। अनुदेश। कंप्यूटर को कार्य करने के लिए दिए गए आदेशों को अनुदेश कहा जाता है। प्रोग्राम। कंप्यूटर को दिए जाने वाले अनुदेशों के समूह को प्रोग्राम कहा जाता है। सॉफ्टवेयर। प्रोग्रामों के समुच्चय को जो कंप्यूटर के विभिन्न कार्यों के सफल क्रियान्वयन के लिए उत्तरदायी होता है, सॉफ्टवेयर कहा जाता है।